So hey guys, welcome to our YouTube channel. My name is Manoj, hope you guys are fine. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे how to choose a surveillance hard disk. देखिए, Hard Disk आपको पता होगा, Hard Disk यूज़ होती है डाटा स्टोर करने के लिए। CCTV camera जो भी डाटा रिकॉर्ड करता है वो भेजता है DVR को, और DVR के अंदर Hard Disk लगी होती है जिसमें सारा डाटा स्टोर होता है। तो CCTV मार्केट के अंदर दो तरह की Hard Disk बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। सबसे पहली है सर्विलेंस Hard Disk, जो कि होनी भी चाहिए because वो इसी फील्ड से रिलेटेड है और twenty four x seven record करने की कैपेबिलिटी उनमें है। बट अनफॉर्चुनेटली जो दूसरी Hard Disk है वो है डेस्कटॉप या फिर कंप्यूटर Hard Disk, वो भी उतनी ही पॉपुलर है because वो इनएक्सपेंसिव है, थोड़ी चीप है, सस्ती मिल जाती है, तो काफ़ी लोग उन्हें भी यूज़ करते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सर्विलेंस Hard Disk यूज़ करने के क्या बेनिफिट है और सर्विलेंस Hard Disk आखिर होती क्या है और हम उसको कैसे चूज़ कर सकते हैं अपने CCTV प्रोजेक्ट्स के लिए। तो चलिए विदाउट एनी डिले अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सर्विलेंस Hard Disk के बारे में। सर्विलेंस hard disk twenty four x seven data को रिकॉर्ड करने के लिए यूज़ होती है। जो हमारा CCTV camera है वो कंटिन्यूसली डाटा को रिकॉर्ड करता रहता है, कंटिन्यूसली फुटेज को कैप्चर करता रहता है और वो फुटेज DVR को भेजता है और DVR उसको प्रोसेस करता है, एनकोड करता है और उसके बाद वो सारा डाटा Hard Disk के अंदर स्टोर हो जाता है। तो हमें ऐसी Hard Disk चाहिए जो कि twenty four x seven three sixty five days continuously record करती रहे विदाउट एनी गैप। तो जो सर्विलेंस Hard Disk होती है वो इसी हिसाब से डिज़ाइन होती है और जो उसका पूरा साइकिल होता है उसका 95% टाइम वो राइटिंग में यूज़ करती है। अभी आपने देखा होगा, देखिए जब भी कोई भी डाटा Hard Disk के अंदर सेव होता है तो उसे हम राइट बोलते हैं और जब भी हम Hard Disk के अंदर से डाटा निकालते हैं उसे हम रीड बोलते हैं। तो जो हमारी सर्विलेंस Hard Drive होती है वो 95% राइट ही करती है, यानी कि कॉन्टीन्यूसली डाटा को कैप्चर करती रहती है, रिकॉर्ड करती रहती है। जबकि जो रीड टाइम होता है वो सिर्फ 5% होता है, क्योंकि हम कभी-कभी Hard Disk के अंदर से डाटा को रिकवर करते हैं, डाटा को निकालते हैं, तो वो बहुत कम टाइम होता है, ज़्यादातर टाइम डाटा स्टोर होता रहता है। तो इसी हिसाब से जो हमारी सर्विलेंस Hard Disk है वो डिज़ाइन होती है। अब अगर हम बात करें डेस्कटॉप Hard Disk के बारे में, तो डेस्कटॉप Hard Disk हमारी जो उसका रीड और राइट साइकिल होता है वो 50-50% होता है। तो जो डेस्कटॉप Hard Disk होती है वो किसी टाइम पे रीड कर रही होती है, किसी टाइम पे राइट कर रही होती है, तो लगातार वो एक ही काम नहीं करती है, जबकि surveillance hard disk continuously write करती रहती है, डाटा को स्टोर करती रहती है। और जो डेस्कटॉप Hard Disk होती है वो ट्वेंटी फोर एक्स सेवन के लिए नहीं यूज़ होती, उसका जो टोटल लाइफ साइकिल होता है वो सर्विलेंस Hard Disk से कम होता है। तो आपने देखा होगा जो जितनी भी हमारी डेस्कटॉप Hard Disk है वो काफ़ी कम, मतलब काफ़ी सस्ती आती है अगर हम कंपेयर करें अपनी सर्विलेंस Hard Disk से, तो काफ़ी सस्ती आती है। उसका रीज़न ही यही है कि उसमें इतना ज़्यादा इतने ज़्यादा एडवांस फीचर नहीं होते। तो जो हमारी सर्विलेंस Hard Disk होती है वो मोर रिलायबल होती है, मोर ड्यूरेबल होती है, यानी कि जो उसका लाइफ साइकिल है, लाइफ स्पैन है, वो ज़्यादा होता है अगर हम कंपेयर करें डेस्कटॉप Hard Disk से। इसी वजह से वो थोड़ी सी एक्सपेंसिव भी होती है, उसकी वारंटी भी ज़्यादा आती है। सर्विलेंस Hard Disk की वारंटी तीन साल की आती है, जबकि हालांकि डेस्कटॉप Hard Disk में भी किस काफ़ी मॉडल ऐसे हैं जिनकी जो वारंटी है वो ज़्यादा आती है, लेकिन जो नॉर्मल अगर हम Hard Drive की बात करें उसकी ज़्यादा से ज़्यादा एक साल की वारंटी होती है। तो इसी वजह से ये सब कुछ डिज़ाइन होता है। तो हमें सर्विलेंस Hard Disk इसीलिए यूज़ करनी चाहिए। तो अगर हम बात करें कि आपने कैसे Hard Drive को चूज़ करना है, देखिए Hard Drive को चूज़ करने के लिए अगर आप CCTV कैमरे के लिए, CCTV प्रोजेक्ट्स के लिए Hard Drive को चूज़ करने जा रहे हैं तो आपने ये देखना है, क्योंकि हमारा जो CCTV है वो ट्वेंटी फोर एक्स चलता है, कॉन्टीन्यूसली चलता है, और हमें ऐसी Hard Drive चाहिए जो कि कॉन्टीन्यूसली फुटेज को रिकॉर्ड करती रहे, फुटेज को सेव करती रहे। तो आपने देखना है कि जिसकी भी मैक्सिमम राइटिंग स्पीड हो उसी को आप लीजिए। इसमें राइटिंग स्पीड बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जो हमारा CCTV camera सिस्टम है वो most of the time footage को रिकॉर्ड करता है। तो रिकॉर्ड करता है यानी कि कॉन्टीन्यूसली फुटेज को कैप्चर करेगा और वो फुटेज Hard Drive को कॉन्टीन्यूसली स्टोर करनी है। तो उसका जो लाइफ स्पैन है वो 95% तक एटलीस्ट राइटिंग का ही होना चाहिए। उसके बाद जो 5% टाइम रहता है वो रीडिंग में यूज़ होना चाहिए, यानी कि जब भी हम फुटेज को एक्वायर करते हैं DVR से या फिर Hard Drive से, तो वो 95% तक राइटिंग होना चाहिए। ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। तो जो सेकंड पॉइंट है वो है ड्यूरेबिलिटी का, क्योंकि जो सर्विलेंस Hard Disk होती है वो कॉन्टीन्यूसली रिकॉर्ड करती रहती है, तो वो ड्यूरेबल भी होनी चाहिए, यानी कि जो उसका नंबर ऑफ साइकिल है, जो टाइम स्पैन है वो काफ़ी ज़्यादा होना चाहिए। और दूसरा, जब ये कॉन्टीन्यूसली काम करेंगी तो हीट भी काफ़ी ज़्यादा जनरेट होगी, तो Hard Drive हीट विदस्टैंड होनी चाहिए, मतलब हीट को ईजिली विदस्टैंड कर सके, ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए हीट की वजह से, तो ये भी आपने ध्यान में रखना है। और तीसरी बात, रिलायबल होनी चाहिए। रिलायबिलिटी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जितने भी वीडियोज़ होंगे, जितने भी वो वीडियोज़ कैप्चर करेंगे, उनका कोई भी फ्रेम वो लूज़ ना करे, उस हिसाब से वो डिज़ाइन होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आपने ज़रूर देखनी है जब भी आप सर्विलेंस Hard Disk परचेज़ करें। सो अगर हम कंपनीज़ की बात करें कि कौन-कौन सी कंपनी सर्विलेंस Hard Disk में डील करती है और कौन-कौन सी कंपनी की काफ़ी अच्छी क्वालिटी में सर्विलेंस Hard Disk आती है, तो सबसे पहले नाम आता है डब्ल्यू डी का। डब्ल्यू डी पर्पल के नाम से सर्विलेंस Hard Disk आती है और इनकी जो टेक्नोलॉजी है, जिस टेक्नोलॉजी पर ये अपनी Hard Disk बनाते हैं, हर कंपनी की अपनी टेक्नोलॉजी होती है, तो इनकी जो टेक्नोलॉजी वो है वो है जीरो फ्रेम टेक्नोलॉजी। तो इसमें क्या करते हैं, इसमें बिल्कुल भी जो आपका डाटा है वो बिल्कुल भी लूज़ नहीं होता, कॉन्टीन्यूसली आपके सभी फ्रेम कैप्चर होते हैं अच्छे से, और ये जीरो फ्रेम की गारंटी देते हैं, मतलब कि आपका कोई भी फ्रेम लूज़ नहीं होगा। तो इस तरह से डब्ल्यू डी का जो जीरो फ्रेम टेक्नोलॉजी है वो काम करती है।
और अगर हम दूसरे नंबर पे बात करें तो दूसरे नंबर पे आती है सीगेट कंपनी। तो सीगेट की स्काई हॉक के नाम से सर्विलेंस Hard Disk आती है। तो ये जो टेक्नोलॉजी काम करती है वो करती है इमेज एनहांसमेंट एआई टेक्नोलॉजी पर। तो यहाँ पर भी आपका बिल्कुल भी फ्रेम, कोई भी फ्रेम लूज़ नहीं होता, वो कॉन्टीन्यूसली काम करता है और कॉन्टीन्यूसली वीडियो को कैप्चर करता है। तो सबसे बढ़िया बात यही है कि कोई भी आपकी Hard Drive वो वो विदाउट एनी फ्रेम लूजिंग काम करे, तो वही काम ये सीगेट की स्काई हॉक करती है। सो जो तीसरे नंबर पर कंपनी आती है वो आती है तोशिबा। तोशिबा की एस थ्री हंड्रेड नाम से सर्विलेंस Hard Drive आती है। तो इसमें जो टेक्नोलॉजी होती है वो होती है आरवी सेंसर टेक्नोलॉजी, यानी कि रोटेशनल एंड वाइब्रेशनल सेंसर पर ये काम करती है। इसमें built in rotational and vibrational sensor होता है और ये हार्श कंडीशन में भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देती है, यानी कि हार्श कंडीशन में भी ये कोई भी डाटा लूज़ नहीं होने देती। तो इसी वजह से काफ़ी लोग तोशिबा की भी Hard Disk यूज़ करते हैं। तो अगर मैं अपनी बात करूं, मैं यूज़ करता हूं डब्ल्यू डी या फिर सीगेट, क्योंकि इनकी आफ्टर सेल सर्विस काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अगर Hard Drive में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो विद इन अ वीक ये रिपेयर होकर आ जाती है। सो गाइज, अगर ओवरऑल देखा जाए तो हमें सर्विलेंस Hard Disk ही यूज़ करनी चाहिए as compare to desktop hard disk. Desktop hard disk ज़रूर सस्ती ज़रूर आती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये प्रॉब्लम क्रिएट करती है। जब भी आपको डाटा की रिक्वायरमेंट होगी, जब भी आपको फुटेज कहीं पर चाहिए होगी, उस टाइम पर Hard Drive कई बार धोखा दे देती है। काफ़ी सारे केसेस में ऐसा हुआ है कि Hard Drive कुछ रिकॉर्ड ही नहीं कर पाती, या फिर अगर रिकॉर्ड होता है तो वो लैगिंग में काफ़ी ज़्यादा आता है, मतलब कट कट के वीडियो आती है या फिर रुक रुक कर आती है, जिसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और उसमें कुछ भी आपको क्लियरली नहीं दिखाई देता। तो ओवरऑल आपको सर्विलेंस Hard Disk ही यूज़ करनी चाहिए। सर्विलेंस Hard Disk अगर आप यूज़ करते हो, एक तो वारंटी काफ़ी अच्छी आती है, आपको थ्री ईयर की वारंटी इसमें मिलती है, और जो उसके नंबर ऑफ़ साइकिल होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो अगर आप एक बार सर्विलेंस Hard Disk लगा दोगे तो आपको चार पाँच छः साल तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ईजिली Hard Drive कॉन्टीन्यूसली काम करती रहती है और आपको प्रॉपर फुटेज ला कर देती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो ये था आज के इस वीडियो में। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।